छत्तीसगढ़ में विधानसभा चुनाव को लेकर के तैयारियाँ शुरू हो गई है। सभी राजनीतिक दल अपने अपने तरीके से तैयारियाँ शुरू कर चुके हैं। अभी हमारे साथ सबसे बड़े राजनीतिक दल भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश उपाध्यक्ष और बस्तर के जो प्रभारी हैं संगठन की दृष्टि से सुनील सोनी मौजूद हैं। भारतीय जनता पार्टी बस्तर इस बार जीतने के लिए कड़ी मेहनत कर रही है। क्या स्ट्रेटजी है, क्या पॉलिसी है भारतीय जनता पार्टी की, कैसे वो बस्तर पर जीत हासिल कर पाएंगे? बस्तर में प्रमुख बारह सीटों पर जीत हासिल करनी है भारतीय जनता पार्टी को। वर्तमान में चार विधायक भारतीय जनता पार्टी के बस्तर से हैं। सीधे उनसे जुड़ते हैं और जानते हैं। कल भी एक दौरा है बस्तर में आप लोगों का, कैसे आप लोग बस्तर में जीत के लिए क्या प्लानिंग आपकी चल रही है पार्टी?
देखिए, बस्तर संभाग में हम आठ सीट हारने के बाद भी डॉक्टर रमन सिंह जी ने जो है विकास के क्रम को रोका नहीं, बल्कि तेज़ी के साथ में वहाँ पे विकास किया। उससे बस्तर के लोगों में एक विश्वास जागृत हुआ है कि भारतीय जनता पार्टी विकास के कामों को रोकती नहीं है, दलगत राजनीति से ऊपर उठकर काम करती है। इस कारण जो है वहाँ बस्तर के जो हमारे आदिवासी भाई बहन और अन्य लोग हैं, उन सब लोगों ने मानसिकता बनाई है कि क्यों ना भारतीय जनता पार्टी को फिर से पुरानी स्थिति में लाया जाए।
तो जिस तरीके से बात की जा रही है, वहाँ पर वर्तमान में अभी चार विधायक आप लोगों के पास है, जिनमें से दो मंत्री भी हैं। ऐसा माना जा रहा है कि चेहरे जो हैं वो रिपीट नहीं होंगे, कुछ चेहरों पर बदलाव भी किया जाएगा और इस बार जो टिकट का बंटवारा है वो बहुत काफ़ी सोच समझकर पार्टी करने वाली है। क्या आप लोग देख रहे हैं और किस तरीके से कितना बदलाव आप लोग करेंगे पिछले वर्ष की अपेक्षा?
देखिए, बदलाव जो है वो चुनाव समिति के ऊपर डिपेंड करता है कि वो अपने अनेक आधारों पर बातचीत करके जो है वो निर्णय लेते हैं, इसलिए प्रदेश और राष्ट्रीय चुनाव समिति इसको देखती है।
कल भी आप लोग बस्तर जाने वाले हैं, मंत्री, संगठन मंत्री जो महामंत्री हैं सौदान सिंह, वो भी जाने वाले हैं आपके साथ में। कल क्या रहने वाला है खास बस्तर में और तीन दिन आप लोग बस्तर में बिताएंगे, क्या रहने वाला है?
देखिए, सौदान सिंह जी के साथ में हम लोग जा रहे हैं और सौदान सिंह जी की कार्य पद्धति है कि धरातल में जाके काम करना और वहाँ पे विभिन्न प्रकार की बैठकें होगी जिसमें जनप्रतिनिधि हैं, वहाँ के संगठन के पदाधिकारी हैं और अन्य प्रमुख लोग हैं, उन सबसे चर्चाएं होगी। और बस्तर का कार्यकर्ता जो है वो परिश्रम की पराकाष्ठा कर रहा है, फिर से जो है वो बारह के बारह सीटें जीते ताकि विकास का क्रम न रुके। आप देखेंगे बस्तर के अंदर में कभी किसी ने कल्पना नहीं की थी आज़ादी के बाद में सत्तर सालों में कि उसको उसके घर में बिजली मिलेगी, बिजली मिलना चालू हो रही है। आज नवयुवकों ने कभी कल्पना नहीं की थी कि उनको संचार की सुविधाएं मिलेगी, अब नए टावर लगाकर जो है वहाँ पे संचार की सुविधाएं सरकार देने जा रही है। तो ये अनोखे काम जो है उस आधार पर हम पूरा जो कार्यकर्ता और जितने जनप्रतिनिधि हैं वो पूरी ताकत के साथ में लगे हैं और हम फिर से जो है बारह के बारह सीटें लाएंगे।
सूत्रों से ये भी खबर हमें मिली है कि बस्तर में कल जो जो तीन दिनों का आप लोगों का जो कार्यक्रम रहने वाला है, जो बैठकें आप लोगों की होने वाली है, इसमें क्या प्रत्याशियों को भी तलाशने की प्रक्रिया होगी क्या?
देखिए, अभी संगठन की बैठकें हैं और मैंने कहा ना, चुनाव समिति और भी जो प्रमुख लोग हैं वो अपने दृष्टिकोण से, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी में बातचीत के आधार पे सामूहिक निर्णय लिए जाते हैं, इसलिए जो जिनका कार्य है उन कार्यों को बहुत बखूबी से करते हैं। आने आने वाले समय में लगेगा कि कौन लड़ेगा, लेकिन जो भी लड़ेगा वो जीतेगा।
तो ये थे सुनील सोनी, जिन्होंने बताया कि बखूबी से भारतीय जनता पार्टी हमेशा कार्य करती है, संगठन कौशल के बल पर ही चुनाव जीता जाता है और निश्चित तौर पे बस्तर में बहुत सारे विकास कार्य भारतीय जनता पार्टी ने किए हैं, संचार के माध्यम वहाँ प्रोवाइड कराए हैं, सड़कें बनाई हैं और अन्य जो भी गतिविधियाँ उन्होंने की है विकास को लेकर के, इसके बल पे ही चुनाव अगला जीता जाएगा, ऐसा साफ तौर पर कहना है सुनील सोनी का। कैमरामैन नरेंद्र मार्कंडे के साथ Pankaj Sharma, Glibs dot in, Raipur.
For more information, log on to www.glibs.in.